अब हम अपने क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ जा रहे हैं और क्वेश्चन नंबर इलेवन में हमसे पूछा गया है कि संयुक्त राष्ट्र की स्थापना क्यों की गई थी और इसके मुख्य उद्देश्य क्या थे। तो देखिए, पहले तो मैं आपको बता दूं कि देखिए वर्ल्ड के अंदर दो विश्व युद्ध हुए हैं। एक हमारा हुआ है प्रथम विश्व युद्ध। जो हमारा प्रथम विश्व युद्ध हुआ था वो कब से कब तक हुआ था? वो हुआ था उन्नीस सौ चौदह से स्टार्ट होकर और उन्नीस सौ अठारह तक, ठीक है। इसके अलावा अगर हम देखें तो एक हमारा द्वितीय विश्व युद्ध भी हुआ है और ये स्टार्ट कब हुआ था? ये हुआ था स्टार्ट नाइनटीन थर्टी नाइन से लेकर और नाइनटीन फोर्टी फाइव तक, ठीक है। अब आप देखेंगे कि जो प्रथम विश्व युद्ध था वो भी हानिकारक था, उसमें भी व्यापक पैमाने पर जन और धन की हानि हुई थी। लेकिन प्रथम विश्व युद्ध के बाद में विश्व के देशों ने एक अंतरराष्ट्रीय संगठन बनाया था और वो बनाया क्यों गया था? वो इसलिए बनाया गया था ताकि विश्व में कोई और कोई ऐसा हानिकारक और कोई ऐसा विनाशकारी युद्ध ना हो जैसा कि प्रथम विश्व युद्ध हुआ। तो आप देखेंगे कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद में एक अंतरराष्ट्रीय संगठन बना जिसका नाम रखा गया लीग ऑफ नेशन। इसको लीग ऑफ नेशन कहा गया, ठीक है जी, इसको कहा गया लीग ऑफ नेशन। अब जो हमारा लीग ऑफ नेशन था, ठीक है, ये वो काम नहीं कर पाया जो एक तरीके से इससे एक्सपेक्टेशंस किए गए थे, जो इससे अपेक्षाएं की गई, जो इससे लोगों की इच्छाएं थी कि भाई ऐसा एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन होगा या होना चाहिए कि जो प्रथम विश्व युद्ध जैसे हानिकारक और विनाशकारी युद्ध को भविष्य में होने से रोक दे। और जब ये अपना काम सही तरीके से सही ढंग से नहीं कर पाया तो उसके बाद में आप देखेंगे कि सेकंड वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हो गया। और सेकंड वर्ल्ड वॉर जब नाइनटीन थर्टी नाइन से नाइनटीन फोर्टी फाइव तक चला तो आप देखेंगे कि प्रथम विश्व युद्ध की तुलना में जो सेकंड वर्ल्ड वॉर था वो तो और अधिक ज्यादा हानिकारक था। इसीलिए द्वितीय विश्व युद्ध के बाद एक और अंतरराष्ट्रीय संगठन बनाने के ऊपर जोर दिया गया और इसका नाम क्या रखा गया? इसका नाम रखा गया संयुक्त राष्ट्र संघ। इसका संयुक्त राष्ट्र संघ नाम रखा गया। इसका नाम था United United Nation United Nation Organisation, United Nation Organisation, संयुक्त राष्ट्र संघ, ये इसका नाम रखा गया। सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद में ये अस्तित्व में आया। इसी से रिलेटेड ये क्वेश्चन है यहाँ पर जो आपको दे रखा है क्वेश्चन नंबर इलेवन में, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र की स्थापना क्यों की गई? देखिए, प्रथम विश्व युद्ध हुआ जिसके बारे में मैंने अभी आपको बताया कब से कब तक हुआ, उन्नीस सौ चौदह से स्टार्ट होकर और उन्नीस सौ अठारह तक हुआ, ठीक है। तो उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस सौ अठारह में जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ तो उसके बाद, उसके पश्चात अंतरराष्ट्रीय संबंधों के नियमन के लिए एक राष्ट्र संघ की स्थापना की गई। अब ये राष्ट्र संघ जो था, यहाँ पर इसके लिए राष्ट्र संघ शब्द यूज हो रहा है, लेकिन एक्चुअल में इसी का दूसरा नाम था लीग ऑफ नेशन, जो मैं अभी मैंने आपको बताया है, ठीक है।
जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद बना ना वो था आपका लीग ऑफ नेशन, और जो सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद बना वो था U N O, United Nation Organisation. तो यहाँ फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद की बात हो रही है, यानी लीग ऑफ नेशन की बात हो रही है। तो यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय पटल पर एक महत्वपूर्ण घटना थी ये कि विश्व के अंदर एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन का उदय होना। पेरिस संधि सम्मेलन की सर्वाधिक महत्वपूर्ण उपलब्धि थी। देखिए ये जो लीग ऑफ नेशन की स्थापना हुई थी, इसके लिए एक सम्मेलन हुआ था बाकायदा, और इस सम्मेलन का नाम क्या था? इस सम्मेलन का नाम था पेरिस शांति सम्मेलन। और जो पेरिस शांति सम्मेलन हुआ उसी के परिणाम स्वरूप एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन अस्तित्व में आया जिसका नाम था लीग ऑफ नेशन। चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को पचास देशों की सर्वसम्मति से संयुक्त राष्ट्र की स्थापना की गई। अब यहां पर बात आ गई जी सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद की। सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद में चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को ये वाला बना संयुक्त राष्ट्र संघ, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन। और कितने देशों ने बनाया इसको? पचास देशों ने मिलकर इसकी स्थापना की। संयुक्त राष्ट्र की स्थापना के मुख्य उद्देश्य आपके सामने लिखे हुए हैं, ये चार पॉइंट है, यहाँ पर हम देखेंगे इसको। पहला क्या है? भविष्य में युद्धों को रोकना, भविष्य में फिर कोई युद्ध, ऐसा कोई विनाशकारी युद्ध ना हो जैसा सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ, इसके लिए यू एन ओ की स्थापना की गई। इसके अलावा अंतरराष्ट्रीय विवादों को शांतिपूर्ण तरीके से सुलझाने के लिए, देखिए जब विश्व है तो विश्व के अंदर देशों के बीच में किसी ना किसी बात को लेकर कोई ना कोई विवाद तो होगा ही, लेकिन जो विवाद हो रहा है, जो विवाद उत्पन्न हो रहा है, उसका हल, उसका निपटारा शांतिपूर्वक तरीके से हो, इसके लिए एक अंतरराष्ट्रीय संगठन बनाया गया जिसको यू एन ओ के नाम से हम और आप जानते हैं। तीसरा पॉइंट देखिए, अंतरराष्ट्रीय सहयोग को प्रोत्साहन देना। देखिए कोई भी एक देश अपने बलबूते पर ना कोई काम कर सकता है, ना कोई विकास कर सकता है, ठीक है। उसे अपने विकास के लिए, अपने डेवलपमेंट के लिए, अपनी तरक्की के लिए, अपनी उन्नति के लिए, अपनी प्रगति के लिए क्या करना होगा? दूसरे देशों के साथ में से संबंध स्थापित करने पड़ेंगे, उनसे मदद लेनी भी पड़ेगी और उनको कुछ मदद देनी भी पड़ेगी, ठीक है। तो अंतरराष्ट्रीय सहयोग भी बहुत जरूरी है, अंतरराष्ट्रीय सहयोग को बढ़ावा मिल सके इसके लिए भी यू एन ओ स्थापित किया गया। और लास्ट आप देखोगे कि विश्व में शांति और सुरक्षा को बनाए रखना, विश्व में शांति को भी बनाए रखना है, विश्व में सुरक्षा को भी बनाए रखना है, कोई देश अपने आप को असुरक्षित महसूस ना करे विश्व में, तो इसके लिए आप देखोगे कि अंतरराष्ट्रीय संगठन स्थापित किया गया था। तो ये हमने अपना क्वेश्चन नंबर इलेवन कर लिया। आगे हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अपने नेक्स्ट ट्वेल्व की तरफ, ठीक है। औद्योगिक क्रांति के प्रभाव के आ, के क्या प्रभाव परिलक्षित हुए? औद्योगिक क्रांति, देखिए जो औद्योगिक क्रांति थी हमारी, औद्योगिक क्रांति हमारी सबसे पहले मैंने आपको बताया था इंग्लैंड में हुई थी। इंग्लैंड में सबसे पहले इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन हुआ। क्यों हुआ? क्योंकि वहां पर कुछ ऐसी अनुकूल परिस्थितियां थी, कुछ ऐसा माहौल बनकर तैयार हुआ जो किसी भी देश के लिए औद्योगिक क्रांति के लिए क्या हो सकता है, लाभदायक हो सकता है। और इसीलिए आप देखोगे कि सबसे पहले औद्योगिक क्रांति जो थी वो इंग्लैंड में हुई। लेकिन जब ये क्रांति हुई तो इस क्रांति के होने से प्रभाव क्या पड़े, है ना, इसके असर क्या दिखाई दिए, उनके बारे में हम अपने इस उत्तर में आ, खोजने की कोशिश करेंगे अपने उत्तर के अंदर चीजों को। तो यहाँ देखिए पहले लिखा है औद्योगिक क्रांति से अनेक प्रभाव परिलक्षित हुए। परिलक्षित का क्या मतलब होता है? परिलक्षित का मतलब होता है चीजों का सामने निकल कर आना। तो क्या क्या चीजें हमारे सामने निकल कर आई, कौन कौन से प्रभाव मुख्य रूप से औद्योगिक क्रांति के थे, वो यहाँ हम देख रहे हैं। देखिए इस क्रांति के फलस्वरूप, इस क्रांति के कारण एक शहरी समाज की स्थापना हुई। शहरी समाज अभी नहीं था ज्यादा। अभी आप देखोगे कि इंग्लैंड के अंदर भी या यूरोप के ज्यादातर देशों के अंदर ग्रामीण समाज तो ज्यादा था, लेकिन शहरी समाज इतने बड़े व्यापक पैमाने पर अस्तित्व में नहीं आया था। लेकिन आप देखेंगे कि औद्योगिक क्रांति के उदय होने के कारण बहुत सारे लोग रोजगार की तलाश में, रोजगार पाने के लिए, अपनी जीविका की आ, खोज के लिए ग्रामीण क्षेत्रों से, गांवों से कहां पर आ गए, शहरी क्षेत्रों में आ गए और वहां पर उन्होंने क्या करना शुरू करा, वहां निवास करना शुरू करा। इसीलिए कहा जा रहा है कि एक शहरी समाज की यहां पर स्थापना हुई। लोगों को अब रोजगार के अवसर मिले। लोगों को क्या मिलने लगे? लोगों को रोजगार के अवसर मिलने लगे, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्र में तो रोजगार के कोई अवसर इतने थे नहीं, लेकिन शहरी क्षेत्रों में क्या लगे, शहरी क्षेत्रों में बड़े बड़े कारखाने लगे और कारखानों में उनको रोजगार के नए नए अवसर मिलने लगे। बेरोजगारी में कमी आई, जब रोजगार मिलेगा तो बेरोजगारी में कमी आएगी। ट्रेड यूनियन की स्थापना हुई और बहुत सारे ट्रेड यूनियन जो थे वो सामने निकल कर आने लगे। ट्रेड यूनियंस की स्थापना हुई जिससे मजदूरों और श्रमिकों की स्थिति में सुधार हुआ। आपने देखा होगा कि कई बार फिल्मों में भी ऐसा दिखाया जाता है कि एक मजदूर यूनियन होता है और उसका एक लीडर होता है। कई बार वो अपनी मांगों को लेकर क्या कर देते हैं, हड़ताल कर देते हैं कि हमारी मांगे कंपनी पूरी करेगी तो हम काम पर लौटेंगे, नहीं तो हम हड़ताल करेंगे। तो इस तरीके की चीजें भी दिखाई देने लगी, ट्रेड यूनियंस बनने लगे, जिससे मजदूरों को और श्रमिकों को कुछ स्थिति उनकी सुधर गई, उनकी स्थिति में कुछ सुधार हुआ। ट्रेड यूनियन ने मजदूरों की स्थिति में सुधार के लिए अनेक कानून भी बनवाए या पारित कराए, जहां मजदूरों के काम करने के घंटे कितने होते थे पहले, बारह से चौदह घंटे होते थे, यानी मजदूरों से बारह घंटे से लेकर और चौदह घंटे तक कंटिन्यूअली उनसे काम लिया जाता था, काम कराया जाता था। लेकिन जो ट्रेड यूनियन के प्रयास थे, जिनकी वजह से बहुत सारे कुछ नियम या कानून बने, तो उसमें क्या हुआ कि अब उनके काम के घंटे जो थे वो घटकर कितने हो गए, आठ हो गए। जो बारह से चौदह घंटे होते थे अब उनको आठ घंटे ही काम करना पड़ता था मजदूरों को। ठीक है, तो ये क्वेश्चन था, I hope आपको समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर हमारा ट्वेल्व था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ आगे बढ़ते हैं। देखिए साम्राज्यवाद से आप क्या समझते हैं? देखिए साम्राज्यवाद क्या होता है एक्चुअल में, कि साम्राज्यवाद में मान लीजिए कोई एक देश है हमारा, ठीक है, अब फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए हम देखते हैं कि देखिए ये एक देश है हमारा और ये एक दूसरा देश है। ये वाला जो देश है ये तो बहुत शक्तिशाली है, ये देश है हमारा काफी शक्तिशाली, ठीक है, हर एक लिहाज से, क्योंकि इस पर इसके पास में बड़ी सेना भी है, ठीक है, इसके पास में एक टेक्निक भी है, ठीक है, और ये थोड़ा सा विकसित भी है, ये आर्थिक रूप से भी संपन्न है। और दूसरा जो देश है ये थोड़ा वीक है, यानी कि कमजोर है। अब जो वीक देश है इसके ऊपर तो कौन अटैक करेगा, इसके ऊपर अटैक करेगा ये जो शक्तिशाली देश है, ठीक है। ये उसके ऊपर क्या करेगा, हमला कर देगा, और इसके ऊपर जब वो हमला करेगा तो इसके ऊपर अपना क्या कर लेगा, एक तरीके से एक तरीके से अपना आधिपत्य यानी अपना अधिकार इस पर स्थापित कर लेगा। और जब इसके ऊपर वो अपना अधिकार स्थापित करेगा तो क्या करेगा, इसको वो अपने ही क्षेत्र में मिला लेगा, ठीक है। इस वाले क्षेत्र के जो शासक होगा, ठीक है, वो क्या करेगा, जो कमजोर देश होगा इसके ऊपर अटैक करके इसको अपने साथ में ऐड कर लेगा, अपने साथ में इसको मिला लेगा, इसको अपने ही साम्राज्य का हिस्सा बना लेगा। तो इसी कंडीशन को क्या कहते हैं, इसी को कहते हैं हम साम्राज्यवाद। तो I hope आपको यहाँ पर ये चीज समझ में आई होगी, ठीक है, कि साम्राज्यवाद का क्या मतलब है। देख लेते हैं एक बार फिर यहाँ। देखिए, साम्राज्यवाद एक ऐसी राजनीतिक व्यवस्था है जिसमें शक्तिशाली, देखिए वही वाली बात आ रही है, जिसमें जिसमें शक्तिशाली और विकसित देश, शक्तिशाली विकसित देश कमजोर और विकासशील देशों को अपने अधीन कर लेता है या कर लेते हैं। जब एक शक्तिशाली देश एक कमजोर देश को अपने अधीन कर लेता है, है ना, और उस पर अपना अधिकार कर लेता है, तो इसको ही हम क्या कहते हैं, इसको हम बोलते हैं साम्राज्यवाद। जिससे पराधीन देश, पराधीन देश कौन सा होता है, जिसको अब गुलाम बना लिया गया है उसको बोलते हैं पराधीन, ठीक है। जिससे पराधीन देश अपनी स्वतंत्रता खो देता है। भैया उसकी स्वतंत्रता अब कहां बचेगी, उसकी स्वतंत्रता अब इसलिए नहीं बचेगी क्योंकि जो देश शक्तिशाली है उसने तो उसको अपना गुलाम बना लिया, तो अब उसकी स्वतंत्रता कहां बचेगी, अब वो तो पराधीन हो गया, उसकी स्वतंत्रता तो गई। साम्राज्यवाद के अंतर्गत शासन जनता के हित में ना होकर साम्राज्यवादी देश के हित में किया जाता है। देखिए कोई भी जो देश है शक्तिशाली, जिसने दूसरे देश को अपने अधीन लिया या अपना गुलाम बना लिया, तो वो भैया जिस देश को उसने गुलाम बनाया है उसे इस बात से क्या लेना देना कि उस देश की जनता का कोई हित वो पूरा हो पा रहा है या नहीं हो पा रहा। उससे उस देश की जनता के हितों से कोई सरोकार नहीं है, कोई मतलब नहीं है। उससे अगर किसी से मतलब है तो वो मतलब है उस साम्राज्यवादी देश को केवल अपने हित से, उसको अपना इंटरेस्ट पूरा करना है। साम्राज्यवाद को दो रूपों में, प्राचीन और नवीन साम्राज्यवाद में विभाजित किया जा सकता है। देखिए एक वो साम्राज्यवाद था जिसमें साफ साफ ये दिखाई देता था कि एक देश ने दूसरे देश को अपना क्या बना लिया, गुलाम बना लिया। जैसे इंडिया को ब्रिटेन ने अपना गुलाम बना लिया, ठीक है जी, साफ साफ नजर आ रहा है। लेकिन अब नए प्रकार का साम्राज्यवाद क्या है, नए प्रकार का साम्राज्यवाद ये है जो पूंजीवाद की वजह से पनप रहा है, जिसमें क्या हो रहा है, एक देश क्या कर देता है, दूसरे देश को बड़े पैमाने पर कर्जा दे देता है, और जब वो उसको कर्जा दे देता है ना, वो चुका नहीं पाता, और वो चुका नहीं पाता तो वो उसके ऊपर अपने रूल फॉलो करने के लिए उसको क्या करता है, मजबूर करता है, अपनी शर्तों पर उस देश में शासन करने की वो कोशिश करता है, उसके देश के शासन के अंदर पूरा पूरा वो देश दखल देता है। तो एक नए प्रकार का जो है ये साम्राज्यवाद आज दुनिया में दिखाई दे रहा है, दुनिया में पनप रहा है, ठीक है। तो ये हमने अपना क्वेश्चन नंबर थर्टीन किया है। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ।
आंग्ल मैसूर युद्ध से आप क्या समझते हैं? देखिए आंग्ल का मतलब क्या है यहाँ, जो अंग्रेजों के साथ युद्ध हुआ, और मैसूर यानी जो मैसूर के शासकों के बीच युद्ध हुआ। तो यहाँ अंग्रेज और मैसूर के शासकों के बीच में चार प्रमुख वॉर हुए थे। एक तो आंग्ल मैसूर वॉर फर्स्ट, फिर then उसके बाद सेकंड, फिर थर्ड और फिर लास्ट फोर्थ। और चार युद्ध होने के बाद में अंग्रेजों ने क्या किया, अंग्रेजों ने मैसूर के ऊपर अपना अधिकार करने में वो कामयाब हो गए। क्यों? क्योंकि जो मैसूर के दो प्रमुख शासक थे, ठीक है, वो उनसे हार गए या मारे गए। ठीक है, एक तो आप देखोगे टीपू सुल्तान थे और एक थे उनके पिता, क्या नाम था उनका, हैदर अली। ये दोनों का रिलेशन किससे? दोनों का रिलेशन उसी मैसूर से। अच्छा, यहाँ पर अगर आपसे पूछा जाए कि मैसूर आज कहाँ है, कौन से राज्य में, तो आप क्या बताओगे? देखिए मैसूर जो है आज वर्तमान में कहां पर है, कर्नाटक के अंदर है, कर्नाटक राज्य के अंदर है मैसूर। ठीक है, और अब बात कर रहे हैं हम अपने आंग्ल मैसूर युद्ध की। तो ये तो कुछ बेसिक जानकारियां थी जो मैंने आपको दी थी। अब यहाँ हम शुरू करते हैं। देखिए हैदर अली और उनके पुत्र टीपू सुल्तान के समक्ष, उनके सामने नेतृत्व में मैसूर एक शक्तिशाली राज्य के रूप में अठारहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में उभरा था। देखिए जो मैसूर था वो था पहले से ही, लेकिन वो शक्तिशाली एक रियासत के रूप में, एक रजवाड़े के रूप में, एक राज्य के रूप में कब उभरा था? वो उभरा था बेटा हैदर अली और उनके जो पुत्र थे टीपू सुल्तान, उनके कुशल नेतृत्व के अंदर जो मैसूर था वो एक शक्तिशाली राज्य के रूप में उभर कर आया अठारहवीं शताब्दी में। अंग्रेजों और मैसूर के मध्य चार युद्ध हुए, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया भी है, चार युद्ध हुए। और अंत में जो लास्ट में आप देखोगे, अंत में चौथा युद्ध हुआ था, चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध कब हुआ था? ये सत्रह सौ निन्यानवे में हुआ, जो चौथा वाला हुआ उसमें वीरता पूर्वक पराजय, यानी हार तो मिली। देखिए शब्द क्या यूज किया जा रहा है, वीरता पूर्वक पराजय। पराजय तो हुई, हार तो हुई, लेकिन बुज़दिली वाली हार नहीं हुई, डरपोक वाली हार नहीं हुई, वीरता पूर्वक। यानी आप देखेंगे टीपू सुल्तान ने अंग्रेजों का पूरा पूरा सामना किया, डटकर उनका पूरा पूरा मुकाबला किया, लेकिन उसके बावजूद भी आप देखोगे कि वो फिर भी हार गए, क्योंकि अंग्रेजों के पास में एक बड़ी सेना भी थी और उनके पास में आधुनिक हथियार, बंदूकें, बारूद सब कुछ था उनके पास में, जिसकी वजह से सत्रह सौ निन्यानवे में वीरतापूर्वक पराजय और टीपू सुल्तान की इसी चौथे आंग्ल मैसूर युद्ध में क्या हो गई, मौत हो गई, उनकी मृत्यु हो गई। और मैसूर और अंग्रेजों के मध्य संघर्ष का एक गौरवशाली अध्याय समाप्त हो गया। और जैसे ही टीपू सुल्तान का निधन हुआ तो क्या हुआ कि मैसूर के गौरवशाली इतिहास का अध्याय क्या हो गया, समाप्त हो गया। कनारा, कोयम्बटूर और श्रीरंगपट्टनम जैसे जो बड़े बड़े बंदरगाह होते थे उन पर भी अंग्रेजों के द्वारा अपना अधिकार कर लिया गया था इसी चौथे आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद। ठीक है, तो ये मैंने क्वेश्चन आपको करवाया है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ में वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर भी कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ में वीडियो को।
शेयर कर दीजिए और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, ताकि इस वीडियो से आपको एग्जाम के अंदर काफी कुछ लाभ मिल सके, काफी आपको फायदा मिल सके। इसके अलावा आप देखेंगे कि टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वहां से आप जाकर टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं, ताकि जो लेटेस्ट जो भी जानकारियां हैं एनआईओ से रिलेटेड वो आपको समय समय पर मिल सके। ठीक है, यहाँ पर देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आ गया हमारा। लॉर्ड डलहौजी के द्वारा राज्यों के विलय के तीन तरीके बताइए। देखिए जो अंग्रेज थे ना, ये बहुत चतुर थे और इन्होंने कुछ ऐसी नीतियां अपनाई, कुछ ऐसे तरीके अपनाए जिसके द्वारा ये धीरे धीरे करके क्या करते जा रहे थे, धीरे धीरे करके ये ब्रिटिश राज्य को बड़ा करते जा रहे थे और जो भारत के राज्य थे उनके ऊपर अपना अधिकार करके उनको अपने क्षेत्र में शामिल करते चले जा रहे थे। तो यहाँ पर आप देखोगे कि लॉर्ड डलहौजी द्वारा राज्यों के विलय के तीन तरीके, तीन तरीके कौन से प्रमुख तीन तरीके देखिए, लॉर्ड डलहौजी द्वारा राज्यों के विलय के तीन तरीके निम्नलिखित थे। एक तो उत्तराधिकारी अपहरण सिद्धांत द्वारा। अब इसमें क्या था और ये लागू किसने किया था? ये उस समय भारत के ब्रिटिश गवर्नर जनरल कौन हुआ करते थे? लॉर्ड डलहौजी। और लॉर्ड डलहौजी के द्वारा इस नीति को अपनाया गया। इसमें यह कहा गया कि जो शासक होगा, जिस शासक की अपनी कोई संतान नहीं होगी, यानी वो निसंतान होगा, और या उसने किसी दूसरे व्यक्ति की कोई संतान को क्या ले रखा होगा, गोद ले रखा होगा, तो ऐसी संतान को राज सिंहासन पर नहीं बैठाया जाएगा, उसको राज सिंहासन नहीं सौंपा जाएगा और उस राजा की मृत्यु के बाद वह राज्य अंग्रेजी राज्य में शामिल कर लिया जाएगा, अंग्रेजी राज्य में उसको मिला लिया जाएगा। और इसी नीति के द्वारा आप देखेंगे उदयपुर को, सतारा को, वघाट को, और ऐसे ही ना जाने कितने राज्य थे, झांसी भी था, और ऐसे राज्यों को अंग्रेजी सरकार ने अपने राज्यों में मिला लिया। तो एक तो ये वाला नियम था इनका, उत्तराधिकार अपहरण सिद्धांत। दूसरा आप देखेंगे विजय द्वारा। लॉर्ड डलहौजी ने पंजाब, लोअर बर्मा आदि के आदि को जीतकर अंग्रेजी राज्य का को इसका क्या बना लिया, अंग बना लिया। दूसरा तरीका, पहला तरीका तो इनका ये था कि भाई राजा की अपनी अगर कोई संतान नहीं होगी तो हम क्या करेंगे, उस राज्य को अपने राज्य में क्या कर लेंगे, शामिल। तो पहला तरीका तो इनका ये था। अच्छा, दूसरा तरीका क्या था इनका? दूसरा तरीका ये था कि, कि जो क्षेत्र थे उनके ऊपर क्या करेंगे, उनके ऊपर अटैक करेंगे और अटैक करने के बाद में उनको हरा देंगे और हराने के बाद उनको जीत लेंगे। तो यहाँ पर लॉर्ड डलहौजी ने क्या किया क्या कि यहाँ पर पंजाब, लोअर और बर्मा ये जो थे इनको क्या किया, जीत कर और अंग्रेजी राज्य का इनको क्या बना लिया, हिस्सा या अंग बना लिया। तीसरा आप देखेंगे कुशासन का आरोप लगाकर। देखिए कोई राजा है वो सही तरीके से शासन नहीं चला पा रहा, ठीक है, तो ये एक बहाना लेकर, ये तरीका लेकर, ये उनका एक बहाना था और उस बहाने को लेकर उन्होंने क्या किया, अवध के जो नवाब थे, नवाब वाजिद अली शाह, उन पर कुप्रबंध यानी कि सही तरीके से शासन नहीं चला पा रहे और उनके ऊपर दुर्व्यवहार का आरोप लगाकर उनके राज्य को, अवध को अंग्रेजी साम्राज्य में उन्होंने मिला लिया। तो तीन तरीके आपने देखे हैं, तीन तरीके ही वहां पूछे भी थे क्वेश्चन में और तीन तरीके आपको मिल गए। अब उत्तराधिकार अपहरण सिद्धांत के द्वारा, विजय के द्वारा यानी उन क्षेत्रों को जीतकर, या फिर किसी पर कुशासन या दुर्व्यवहार का आरोप लगाकर। तो इस तरीके से उन्होंने क्या किया, इस तरीके से उन्होंने ब्रिटिश साम्राज्य के अंदर अपने विस्तार को जो है बढ़ावा दिया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं question number sixteen. Question number sixteen में देखिए अंग्रेजों के आर्थिक नीतियों का क्या परिणाम हुआ। तो यहाँ पर थोड़ी सी चीजें समझने वाली हैं कि अंग्रेजों की जो आर्थिक नीतियां थी उनका रिजल्ट क्या निकल कर आया। उन्होंने इस तरीके का काम किया जिससे देखिए भारतीय अर्थव्यवस्था तो पूरी तरह से नष्ट हो गई, भारतीय जो उद्योग थे, जो हमारे देसी उद्योग थे, वो पूरी तरह से बर्बाद हो गए। जब वो उद्योग जो भारतीयों के द्वारा स्थापित किए गए थे, जब उनका कंपटीशन जो विदेशी वस्तुएं थी उनके साथ में हुआ, तो भारतीय उद्योग जो थे, जो भारतीय माल था वो पिछड़ गया, जिससे क्या हुआ, भारतीय उद्योगपतियों को नुकसान हुआ। और उन्होंने क्या किया, जब वो लॉस में जा रहे थे तो उन्होंने अपने कारखाने बंद कर दिए। जब कारखाने बंद कर दिए तो सोचिए कि एक कारखाना बंद होने से कितने भारतीय परिवारों की रोजी रोटी के ऊपर संकट आ गया। एक कारखाने के अंदर सैकड़ों की संख्या में कर्मचारी या वर्कर काम करते हैं। यदि कोई एक कारखाना बंद होता है तो उस कारखाने के बंद होने से आप देखिए कितने बड़े स्तर पर, कितने व्यापक पैमाने पर बेरोजगारी का स्तर जो है वो बढ़ सकता है। तो आप देखिए उन्होंने हमारे देश के किसानों को भी आ, के साथ में भी इस तरीके का बर्ताव किया, किसानों को कर्ज के जाल में डुबो दिया, किसानों की जमीनें ले लेते थे, उनसे रेतवाड़ी महलवाड़ी के नाम पर भू राजस्व वसूल रहे थे, तो किसान भी तंग थे उनसे और मजदूर भी पूरी तरह से क्या हो गए थे, बर्बाद और बेरोजगार हो गए थे। तो यहाँ पर आप देखेंगे अंग्रेजों की आर्थिक नीतियों के फलस्वरूप हस्तशिल्प यानी हाथों से बनने वाली जो चीजें थी और जो कुटीर उद्योग थे, छोटे छोटे उद्योग, वो तो पूरी तरह से क्या हो गए, बर्बाद और नष्ट हो गए। यही भारतीय व्यापार और संपदा के प्रमुख स्रोत थे। देखिए भारत का जो व्यापार होता था वो इन छोटे छोटे कुटीर उद्योगों के अंदर जो माल तैयार होता था इससे ही वो क्या कर रहे थे, इनको ही मार्केट के अंदर बेचकर इनसे पैसा प्राप्त करते थे। तो भारतीय व्यापार पूरी तरह से किसके ऊपर टिका हुआ था, कुटीर उद्योगों के ऊपर टिका हुआ था। लेकिन अंग्रेजों की आर्थिक नीतियों के कारण ये जो कुटीर उद्योग थे ये पूरी तरह से बर्बाद और नष्ट हो गए। ठीक है, और जब ये नष्ट हुए तो अंग्रेजों ने सूत कताई, बुनाई, सिल्क, ऊन और मिट्टी के बर्तन, कांच, कागज, चमड़े की सफाई और रंगाई जैसे उद्योगों को बर्बाद कर दिया। ये देखिए कितने ऐसे उद्योग थे जो हमारे यहाँ भारत में फल फूल रहे थे, जो कुटीर उद्योग थे और जिनमें हजारों की संख्या में कर्मचारी या वर्कर काम करके अपने परिवार का पेट पाल रहे थे, अपनी रोजी रोटी कमा रहे थे। लेकिन अंग्रेजों की आर्थिक नीतियों के कारण देखिए कितने उद्योग ऐसे थे जो कि पूरी तरह से बर्बाद हो गए, बर्बादी की कगार पर पहुंच गए। इसके फलस्वरूप ग्रामीण क्षेत्रों में आप देखोगे कृषि और उद्योगों का युगों से चला जो आ रहा जो एक रिलेशन था, किस किस के बीच में रिलेशन था, कृषि के बीच में और उद्योगों के बीच में एक रिलेशन चला आ रहा था। क्योंकि जो आ, बहुत सारे उद्योग ऐसे थे जिनको कच्चा माल कौन प्रोवाइड करवाता है, कृषि प्रोवाइड करवाती है। और बहुत सारे उद्योग ऐसे हैं जहां पर कृषि के लिए औजार वगैरह बनाए जाते हैं। तो दोनों का आपस में एक तरीके से रिलेशन था, संबंध था। लेकिन वो संबंध अब क्या हो गया, समाप्त हो गया। और भारत की आत्मनिर्भर, जो सेल्फ डिपेंडेंट जो हमारी इकोनॉमी थी, हमारी अर्थव्यवस्था थी, वो नष्ट हो गई और भारत में बेरोजगारी बहुत बढ़ गई। और जब देखिए उद्योग बंद हुए तो उद्योगों में काम करने वाले मजदूर अब क्या करते पेट पालने के लिए, तो वो गांव में चले गए दोबारा। और जब गांव में चले गए तो वहां पर एक खेत में काम करने वाले लोगों की जितनी जरूरत थी उससे और ज्यादा लोग खेतों में जाकर काम करने लगे। हालांकि उनकी इतनी जरूरत नहीं थी खेतों में, तो लेकिन फिर भी पेट पालने के लिए उनको खेतों में जाकर अपना काम करना पड़ा, ठीक है। तो यहाँ आप देख रहे हैं इस तरीके से कि अंग्रेजों की आर्थिक नीतियों के कारण भारतीय अर्थव्यवस्था तो पूरी तरह से चौपट हुई थी, ठीक है, और हमारे उद्योग पूरी तरह से क्या हो गए थे, बर्बादी की कगार पर पहुंच गए थे। अब हम क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। देखिए, रेलवे की स्थापना कब की गई और इसके बाद के व्यापारिक परिवर्तनों की व्याख्या कीजिए। देखिए, हमारे देश में पहले रेलवे नहीं हुआ करती थी। हमारे देश में लंबे समय तक आप देखेंगे कि मुगल काल में भी, मुगल काल के बाद भी आप देखोगे कि हमारे यहाँ पर रेलवे का जो विकास हुआ वो अंग्रेजी सरकार के द्वारा किया गया। इससे पहले भारत में रेलवे नाम की कोई चीज हुआ ही नहीं करती थी। और ये उन्होंने रेलवे का विकास जो किया था इसलिए किया था ताकि वो अपनी वस्तुओं को या अपने कच्चे माल को एक स्थान से दूसरे स्थान पर आसानी से ला सके या ले जा सके, इसके लिए वो ये सब कर रहे थे। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि रेलवे की बात इसमें पूछी जा रही है, रेलवे की स्थापना कब की गई थी। तो देखिए, व्यापार की प्रगति, ये नहीं कि अंग्रेज ये चाहते थे कि हमें इंडिया का डेवलपमेंट करना है, हमें इंडिया का डेवलपमेंट नहीं करना है, हमें इंडिया का विकास नहीं करना है, हमें तो क्या करना है, हमें तो व्यापार की प्रगति करनी है। वो तो व्यापारी थे, वो तो अपने विकास में प्रोग्रेस चाहते थे, इसलिए उन्होंने क्या किया कि दूरियों को कम करने के लिए, ताकि कच्चे माल को आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाएं और जो तैयार माल होगा उस तैयार माल को वो आसानी से मार्केट तक पहुंचा दें। इसके लिए उन्होंने क्या किया, अठारह सौ तिरपन में रेलवे की स्थापना की गई। तो भारत में रेलवे की जो शुरुआत हुई वो अठारह सौ तिरपन में हुई, लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में हुई। रेलवे के आने से, आगमन का मतलब आना, जब रेलवे आया तो रेलवे के आगमन ने भारतीय समाज में, इंडियन सोसाइटी में एक तरीके से क्रांति ला दी। क्यों? क्योंकि अब रेलवे के द्वारा लोग एक जगह से दूसरी जगह की यात्राएं करने लगे। दिल्ली का आदमी मुंबई जा रहा है, मुंबई का कोलकाता जा रहा है, कोलकाता का चेन्नई जा रहा है, मतलब कनेक्टिविटी बढ़ गई। और कनेक्टिविटी बढ़ने की वजह से क्या हुआ कि रेलवे के आगमन से व्यापार को तो एक नई दिशा मिली ही मिली, ठीक है, बल्कि व्यापारियों को भी आप देखोगे दोनों हाथों से मुनाफा हुआ। दोनों हाथों का मुनाफा समझ समझ रहे हो आप? कई बार ऐसी कहावत होती है, आम के आम गुठलियों के दाम, यानी कहने का मतलब यह कि जिससे ज्यादा फायदा हो, डबल बेनिफिट हो। और डबल बेनिफिट हुआ व्यापारियों को। कैसे व्यापारियों को डबल बेनिफिट हुआ? देखिए, प्रत्येक रेलवे स्टेशन पर कच्चे माल का संग्रह केंद्र और आयातित वस्तुओं का वितरण बिंदु बन गया। यानी कैसे, देखिए डबल फायदा हुआ कि रेलवे स्टेशनों पर कच्चे माल को रखने के लिए भी सेंटर बनाए गए और जो तैयार माल बनकर आ रहा है उसके लिए भी वितरण बिंदु बन गया, यानी कि वहां से डिस्ट्रीब्यूशन भी हो रहा है, तैयार माल डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है वहां से अलग अलग जगहों के लिए और कच्चा माल भी उस जगह पर मिल रहा है। तो दोनों फायदे हुए व्यापारियों को। तो इससे इकोनॉमी को तो फायदा हुआ, लेकिन कौन सी इकोनॉमी को? अंग्रेजों की इकोनॉमी को। भारतीयों को उससे कोई फायदा नहीं हुआ। ये अंग्रेजों ने अपनी प्रगति के लिए इसमें ये कदम आगे उठाया, आगे बढ़ाया, लेकिन कुछ कुछ फायदा इंडियंस यानी भारतीय लोगों ने भी उसका उठा लिया।
अगला देखिए अंग्रेजी शिक्षा, इंग्लिश एजुकेशन सिस्टम। जो इंग्लिश एजुकेशन सिस्टम था ये किसकी then है? ये भी अंग्रेजों की देन है। और वो हमें अंग्रेजी क्यों सिखाना चाहते थे, क्या मकसद था, क्यों हमको कोई अंग्रेज तो वो बनाना नहीं चाहते थे। उनके पीछे का उद्देश्य ये था कि ये भारतीय लोग हमारी भाषा समझ नहीं पाते, हम इनको कहते हैं गो, तो ये समझ नहीं पाते गो का क्या मतलब है। अब गो का मतलब तो है जाना, और कम, कम का मतलब क्या होता है, कम का मतलब होता है आना। लेकिन वो इस बात को भारतीय लोग नहीं समझ पाते थे, तो अंग्रेजों को लगा कि भाई देखिए प्रशासन चलाना इस देश के लिए बहुत क्या हो जाएगा, मुश्किल हो जाएगा, बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी प्रशासन चलाने में, तो अब क्या करें, अब ऐसा करते हैं हम। तो उसमें क्या हुआ, जो अंग्रेजी लोग अंग्रेज लोग थे वो हमें इसलिए अपनी एजुकेशन देना चाहते थे क्योंकि वो हमें अगर इंग्लिश सिखाएंगे तो हम उनकी भाषा समझेंगे, उनके तौर तरीके समझेंगे, और अगर हम उनके रंग में रंग गए तो फिर हमें उनसे हमें उनसे आजादी क्यों चाहिए, फिर तो आजादी की हम कोई डिमांड ही नहीं करेंगे, कोई मांग ही नहीं करेंगे, हम भी उनके जैसे हो गए, हम भी उनके जैसे रंग बिरंगे बाल रखने लगे, बड़े बड़े बूट पहनने लगे, है ना, और कॉलर खड़ी रखने लगे अंग्रेजों की तरह। तो वो सब ये चाहते थे कि हमें इंग्लिश एजुकेशन सिखा के अपने कल्चर के अंदर हमको ढालना चाहते थे, और अगर हम उनके कल्चर में ढल गए, अगर हम उनकी तरह तौर तरीके सीख गए, तो फिर हम उनसे कोई भी मांग नहीं करेंगे आजादी की। तो यहाँ पर देखिए भारत में जब अंग्रेजों ने विश्वविद्यालय, कॉलेज और स्कूलों की स्थापना की तो उसका प्रभाव बहुत अधिक पड़ा। भारतीय समाज में यूरोपीय विचार फैलने लगे धीरे धीरे, जो यूरोप के लोगों के विचार थे, और भारतीयों को अंग्रेजी साम्राज्यवाद के शोषण के खिलाफ, ठीक है, एक समझ विकसित हो गई। भारतीय लोगों ने तो उसका फायदा उठा लिया, भारतीय लोग उससे काफी कुछ सीख गए, जैसे तर्क, बुद्धिवाद, मानवतावाद, गणतंत्रवाद, प्रभुसत्ता और उपयोगितावाद जैसे विचार जो थे भारतीय समाज के अंदर आ गए। ठीक है, इसने भारतीय लोगों पर काफी प्रभाव डाला और जिससे अंग्रेजी सरकार की शोषणकारी भूमिका को भी लोग समझ सके। ठीक है, तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर हमारा अठारह कंप्लीट हो गया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर उन्नीस देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस में बंगाल के सन्यासी और फकीर आंदोलन के विषय में आप क्या जानते हैं? देखिए भारत के अंदर समय समय पर बहुत सारे आंदोलन हुए हैं। ठीक है, फराइजी आंदोलन हुआ है, इसके अलावा संथालों का आंदोलन हुआ है, इसके अलावा आप देखोगे बंगाल में सन्यासी आंदोलन हुआ, फकीर आंदोलन हुआ, इस तरीके के अनेक तमाम आंदोलन भारत में समय समय पर हुए। ठीक है, किसके खिलाफ हुए? अंग्रेजों के खिलाफ भी हुए, और कुछ आंदोलन जो थे वो अध्यात्म को लेकर भी हुए थे। तो यहाँ पर सत्रह सौ सत्तर में बंगाल में महाअकाल के पहले, महाअकाल क्या है? देखिए एक तो है खाने पीने की चीजों की कमी हो जाना, एक तो है ये तो हो गया अकाल, और महाअकाल का मतलब समझते हैं आप, खाने पीने की कोई चीज है ही नहीं, मिली नहीं रही बिल्कुल भी, तो ये तो और महाअकाल हो गया। जैसे कई बार हम कहते हैं ना कि विपदा आ गई है ना, समस्या, एक होगी महासमस्या यानी बहुत ही बिग प्रॉब्लम आ गई। तो इसी तरीके से आप देख रहे हैं कि महाअकाल के आने से पहले और बाद में अंग्रेजी राज के विरुद्ध हिंदू सन्यासियों ने, जो सन्यासी लोग कौन होते हैं, सन्यासी लोग उनको कहते हैं जो अपना घर परिवार ये सब कुछ धन मोह माया ये सब त्याग देते हैं, ऐसे लोगों को सन्यासी कहा जाता है। तो हिंदू सन्यासियों ने क्या करा, विद्रोह किया। किसके खिलाफ विद्रोह किया? अंग्रेजी राज के खिलाफ विद्रोह किया।
अंग्रेजों ने क्या किया, मंदिरों और अन्य पवित्र स्थलों के तीर्थ यात्रियों पर प्रतिबंध लगा दिया। ये कहा कि भाई देखिए, जो अंग्रेज थे उन्होंने क्या दिया कि जो मंदिर हैं या जो भी पवित्र स्थल हैं वहां पर तीर्थ यात्री ना तो आ सकते हैं वहां और ना जा सकते हैं, ठीक है। एक तरीके का प्रतिबंध लगा दिया वहां पर तीर्थ यात्रियों के आने पर। अब जनसाधारण के सहयोग से इन सन्यासियों ने क्या किया, ये जो सन्यासी लोग थे इन्होंने आम लोगों की हेल्प ली, आम लोगों की मदद ली और इन्होंने क्या किया, अंग्रेजों के कारखानों और इनकी बस्तियों पर धावा बोल दिया। अंग्रेजों के कारखानों को घेर लिया और जहां पर अंग्रेज रहा करते थे उन बस्तियों पर इन्होंने धावा बोल दिया। उन्होंने भारी मात्रा में चंदा इकट्ठा किया और बहुत से मुस्लिम फकीरों ने भी अंग्रेजों के खिलाफ बगावत कर दी। तो देखिए, एक तरफ हिंदू सन्यासियों ने बगावत की तो दूसरी तरफ जो मुस्लिम फकीर थे उन्होंने भी अंग्रेजों के खिलाफ बगावत कर दी। अंग्रेजों के कारखानों पर हमले किए गए। अंग्रेजों और फकीरों के बीच चली लड़ाइयों में अंग्रेजों को भारी एक नुकसान भी उठाना पड़ा। देखिए, जो इन्होंने आंदोलन किए थे सन्यासियों ने या फकीरों ने, उसकी वजह से क्या हुआ, जो अंग्रेज थे अंग्रेजों को बहुत ज्यादा क्या उठानी पड़ी थी, हानि भी उठानी पड़ी, उनको काफी नुकसान भी झेलना पड़ा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम, question number twelve, sorry question number twenty. तो यहां पर देखते हैं फराजी आंदोलन। देखिए इसी तरीके का एक आंदोलन है फराजी आंदोलन। देखिए फराजी आंदोलन की जो नींव थी वो कहाँ रखी गई थी, पूर्वी बंगाल। पूर्वी बंगाल के फरीदपुर नामक स्थान के हाजी शरीयतुल्लाह ने इसकी नींव रखी थी। कौन सा आंदोलन था? फराजी आंदोलन। शुरू कहाँ हुआ था? पूर्वी बंगाल के फरीदपुर में। किसने शुरुआत की? हाजी शरीयतुल्लाह ने इसकी शुरुआत की। और ये क्यों शुरुआत की गई इसकी? क्योंकि इसका मुख्य लक्ष्य था मुस्लिम समाज से गैर इस्लामिक तौर तरीकों को समाप्त करना। जो मुस्लिम समाज के अंदर जो गैर इस्लामिक तौर तरीके आ गए हैं उन तौर, तौर तरीकों को मुस्लिम समाज से अलग करना और भारत से ईसाइयों अर्थात अंग्रेजों को बाहर करके एक बार फिर मुस्लिम राज की स्थापना करना। जैसे मुस्लिम राज हुआ करता था, जैसे मुगल काल में अंग्रेजों, मुगल काल के अंदर जैसे मुसलमानों का राज हुआ करता था, इसी तरीके का मुसलमानों का राज ये स्थापित करना चाहते थे भारत के अंदर। इस आंदोलन की प्रकृति जबरदस्त तौर पर धार्मिक थी और साथ साथ में कुछ देखोगे आप राजनीतिक भी थी। उनके उत्तराधिकारी कौन थे? देखिए हाजी शरीयतुल्लाह ने इसकी शुरुआत की, फिर उनके बाद में उनके जो उत्तराधिकारी हुए जिन्होंने इस आंदोलन को और आगे बढ़ाया, उनका नाम था दादू मियां और वोवा मियां। दादू मियां और वोवा मियां ने क्या किया, मध्य और पूर्वी बंगाल के मुस्लिम किसानों को जमींदारों और साहूकारों से और नील बागानों के मालिकों को जो अंग्रेज थे उनके खिलाफ सफलतापूर्वक लामबंद किया, यानी मुसलमानों को इकट्ठा किया। किसके खिलाफ इकट्ठा किया? जमींदारों के खिलाफ, साहूकारों के खिलाफ, अंग्रेजों के खिलाफ, इनके खिलाफ इकट्ठा किया उन्होंने मुसलमानों को।
और आखिर में ब्रिटिश सरकार के द्वारा उनको गिरफ्तार किया गया, उनके ऊपर मुकदमे चलाए गए, उनको सजाएं दी गई और सिलसिला चलाकर सिलसिलेवार तरीके से आप देखोगे अंग्रेजों ने इस आंदोलन के खिलाफ जिस तरीके से कठोर कार्रवाई की या कठोर कदम उठाए, जिसकी वजह से फराजी आंदोलन जो था ये पूरी तरीके से इन्होंने खत्म कर दिया या पूरी पूरी तरीके से इस आंदोलन को उन्होंने क्या कर दिया, कुचल दिया। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये कुछ चीजें हैं जो फराजी आंदोलन के बारे में आपको बताई गई हैं। दो तीन नाम आप जरूर याद रखना इसमें, हाजी शरीयतुल्लाह का नाम याद रखना, दादू मियाँ और वोबा मियाँ का याद नाम याद रखना। मुसलमानों को इसमें जोड़ने की बात की गई थी, किसके खिलाफ, नॉन मुस्लिम के खिलाफ और अंग्रेजों के खिलाफ। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर इक्कीस की तरफ। देखिए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह पर कई बार क्वेश्चन आता है और कई बार आ, आता रहा है ये क्वेश्चन। इस चैप्टर से लगातार अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से प्रश्न बहुत बनते हैं क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। कहते हैं कि ये क्या है, ये एक तरीके से आप देखोगे ये हमारा भारत का पहला स्वाधीनता का संग्राम था, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित कुछ नाम भी हैं, जैसे मंगल पांडे है, इसके अलावा आपका झांसी की रानी लक्ष्मीबाई थी, इसके अलावा आपके कुंवर सिंह थे, बेगम हजरत महल थी, कानपुर में नाना साहब थे। ठीक है, तो इस तरीके से और भी लोग थे इसमें शामिल। तो देखिए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के परिणामों से क्वेश्चन हुआ है कि क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि अठारह सौ सत्तावन में जो विद्रोह हुआ उसके परिणाम क्या निकल कर आए। तो यहाँ देखिए उत्तर में लिखा है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद आप देखोगे कि अंग्रेजों ने अपने साम्राज्य विस्तार की नीति को खत्म कर दिया एक तरीके से। उन्होंने ये समझ गए कि हम देखो जो अंग्रेज लोग ये कोशिश कर रहे थे कि हम भारतीय जो क्षेत्र हैं या भारतीय राजाओं के जो क्षेत्र हैं उन पर लगातार जो कब्जा करने की या उनको हड़पने की जो नीति थी, ठीक है, उसको उन्होंने छोड़ दिया और उसके स्थान पर क्या किया, अब उन्होंने कहा कि भाई देखिए साम्राज्यवाद की नीति को तो हमें छोड़ना पड़ेगा, लेकिन उन्होंने आर्थिक शोषण को बढ़ा दिया, आर्थिक शोषण हमारा ज्यादा करने लगे। उन्होंने कहा कि इनके ऊपर हम अपना अधिकार तो रखेंगे लेकिन आर्थिक रूप से इनको कंगाल करेंगे, तो ये उन्होंने नीति अपनाई। दूसरा क्या किया, विद्रोह के परिणाम स्वरूप जब विद्रोह हुआ तो विद्रोह के परिणाम स्वरूप भारतीयों में राष्ट्रीय एकता की भावना का विकास हुआ। राष्ट्रीय एकता भारतीय लोगों में इससे एकता की भावना का विकास हुआ अंग्रेजों के खिलाफ। और साथ साथ आप यहां पर देखोगे कि हिंदू मुस्लिम एकता ने भी इस समय जोर पकड़ना शुरू करा। किसने जोर पकड़ना शुरू करा? हिंदू मुस्लिम एकता ने, जिससे क्या हुआ कि कालांतर में अच्छा योगदान इससे मिला। हिंदू मुसलमानों के बीच में एकता की भावना का विकास अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के परिणाम स्वरूप हुआ। इसके अलावा आप देखोगे विद्रोह समाप्त होने के बाद अठारह सौ अट्ठावन में ब्रिटिश संसद ने कानून पारित किया और ईस्ट इंडिया कंपनी के अस्तित्व को ही समाप्त कर दिया। देखिए वो ईस्ट इंडिया कंपनी जो भारत में सोलह सौ ईस्वी में स्थापित हुई थी, वो ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन क्या हो गया? ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन हमेशा के लिए क्या हो गया? खत्म हो गया, समाप्त हो गया। अब ब्रिटेन की महारानी के हाथों में शासन आ गया, क्राउन के हाथों में शासन आ गया। इसके अलावा आप देखोगे सेना पुनर्गठन के अधिकार पर यूरोपीय सैनिकों की संख्या एफ को बढ़ाया गया। देखिए जो सैनिकों की संख्या थी, अभी तक क्या था कि जो भारतीय लोग थे, भारतीय लोगों को भी शामिल कर लेते थे ब्रिटिश लोग अपनी सेना के अंदर।
लेकिन जब अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ तो सैनिकों ने भी विद्रोह किया था। आपको पता है मंगल पांडे जो था, जिसने सबसे पहले विद्रोह किया था, वो भी एक सैनिक ही था। इसलिए अंग्रेजों ने अपनी अपनी रणनीति के अंदर थोड़ा थोड़ा क्या कर दिया, बदलाव कर दिया। उन्होंने कहा कि भाई भारतीय लोगों को सेना में क्या करेंगे, हम लेना बंद करेंगे। तो उन्होंने भारतीयों को भारतीयों की नियुक्ति करना क्या कर दिया, बंद कर दिया सेना में। इसके अलावा आप देखोगे विद्रोह के परिणाम स्वरूप सामंती ढांचा चरमरा गया। आम भारतीयों में सामंतवादियों की छवि गद्दारों की हो गई, क्योंकि बहुत सारे सामंतवादी जमींदार लोग ऐसे थे कि जब अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ ना, तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने अंग्रेजों का साथ दिया, जबकि भारतीयों का साथ देना चाहिए था। लेकिन इन्होंने उल्टा किसका साथ दिया, इन्होंने उल्टा साथ दिया सामंतियों का साथ, क्योंकि इस वर्ग ने विद्रोह को दबाने में अंग्रेजों को सहयोग दिया था। कौन से वर्ग ने? सामंतवादियों ने, जमींदारों ने। इसलिए लोग इनसे नफरत करने लगे। इसके अलावा ईसाई धर्म के प्रचार प्रसार में भी कमी आई और अनेक तरीके के और भी परिणाम जो थे वो सामने निकल कर आए। तो ये अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति से रिलेटेड प्रश्न था वो हमने कंप्लीट कर लिया। क्वेश्चन नंबर बाईस की तरफ आगे बढ़े हम। उन्नीसवीं शती के उन्नीसवीं शताब्दी के भारत में सामाजिक प्रथाओं के अस्तित्व के बारे में क्वेश्चन पूछा जा रहा है। जो सामाजिक प्रथाएं थी उन्नीसवीं शताब्दी में, कैसी कैसी प्रथाएं थी? तो देखिए उन्नीसवीं शताब्दी का जो भारत था वो आज के भारत से तो बिल्कुल ही अलग था। ये तो आप मानोगे, आज तो बहुत डेवलपमेंट है, उस समय नहीं था इतना डेवलपमेंट। शिक्षा की भी कमी थी उस समय। उस समय रूढ़िवादिता ज्यादा थी, यानी कि पुराने जो विचार थे, पुराने जो तौर तरीके थे, उसी तरीके से लोग अपना जीवन यापन करते आ रहे थे कि भाई हमारे बुजुर्ग ऐसा करते हैं तो हम भी ऐसा ही करेंगे, इस तरीके की सोच हुआ करती थी, जिसकी वजह से जो समाज था वो संकीर्ण हो गया था। बहुत ज्यादा सोच का जो दायरा था लोगों का बहुत छोटा था। कुछ सामाजिक प्रथाएं थी समाज में, जैसे कन्या बाल विवाह, लड़कियों की छोटी छोटी उम्र में क्या कर देते थे, शादी कर देते थे। इसके अलावा सती प्रथा थी, यानी सती प्रथा में क्या होता था कि यदि किसी के पति की मृत्यु हो गई तो उस स्त्री को भी जीवित जला दिया जाता था। भ्रूण हत्या होती थी। भ्रूण हत्या का मतलब यह है कि लड़की को, लड़की के जन्म को जो है अपशगुन माना जाता था। तो लड़की का जन्म जो होता था उसको समाज में अच्छा नहीं माना जाता था, तो उसको मार दिया जाता था जन्म लेने के बाद में, ठीक है। इसके अलावा आप देखोगे बहु विवाह, बहु विवाह भी भारतीय समाज में था एक। बहु विवाह क्या होता है? जिसमें एक पुरुष दो या दो से ज्यादा शादियां कर लेता था, ठीक है, उसको बहु विवाह कहा गया है। भारतीय समाज में ये सारी चीजें थी। कन्या भ्रूण हत्या और कन्या हत्या बहुत ही आम बात थी। लड़कियां लड़कियों को तो अपशगुन मान के उनकी क्या कर दी जाती थी, हत्या कर दी जाती थी। और बहु विवाह ये सब कुछ हमारे समाज में था। भारत के कुछ भागों में सती प्रथा भी थी। ये सारी प्रथाओं के कारण महिलाओं की स्थिति समाज में बहुत ज्यादा क्या थी, खराब थी। उन्हें संपत्ति में भी कोई अधिकार प्राप्त नहीं था। दहेज और पृथक जो पैतृक संपत्ति होती है, पैतृक यानी जो दादा परदादा की संपत्ति होती है, उनमें भी उनकी कोई स्थिति अच्छी नहीं थी। महिलाओं को बस दहेज वगैरह दे दिया जाता था, वो जो होता था वही उसका होता था, उसके अलावा उसका किसी भी प्रॉपर्टी पर कोई अधिकार नहीं होता था। तो इन कहने का मतलब यह है, कुल मिलाकर हम ये कह सकते हैं कि महिलाओं की स्थिति अच्छी नहीं थी, महिलाओं की स्थिति बहुत ज्यादा दयनीय थी और बहुत ज्यादा खराब थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर तेईस की तरफ आगे।
अब हम अपने क्वेश्चन नंबर तेईस को डिस्कस कर लेते हैं। इसमें लिखा है कि मुसलमानों में अंग्रेजी शिक्षा किसने शुरू की और इस क्षेत्र में उनके योगदान की भूमिका का वर्णन कीजिए। देखिए, जब भी आ, मुस्लिमों के अंदर एजुकेशन की जब भी बात आती है तो सबसे जो इंपॉर्टेंट नाम निकल कर आता है वो नाम है सर सैयद अहमद खां का, ठीक है। इनका जो नाम था वो था सैयद अहमद खां, लेकिन आप देखोगे कि इनको अंग्रेजी सरकार के द्वारा एक उपाधि दी गई, सर की उपाधि, ठीक है, और उसके बाद में इनको सर सैयद अहमद खां कहा गया। तो मुसलमानों में अंग्रेजी शिक्षा के प्रचार प्रसार का जो क्रेडिट जाता है, जो श्रेय जाता है, वो सर सैयद अहमद खां को जाता है। उन्होंने मुसलमानों में सामाजिक और शैक्षिक यानी जो एजुकेशनल और आपका सोशल जो क्या था बैकवर्डपन था, यानी कि जो हमारा पिछड़ापन था, उसको दूर करने के लिए विभिन्न कार्य किए। उन्होंने मुस्लिम महिलाओं की शिक्षा को भी प्रोत्साहन देने के लिए अनेक सराहनीय प्रयास किए। यानी कहने का मतलब यह है कि केवल मुस्लिम पुरुषों की एजुकेशन के लिए ही नहीं, बल्कि जो मुस्लिम स्त्रियां थीं उनकी शिक्षा के प्रचार प्रसार, उनको बढ़ावा देने के लिए भी आप देखोगे कि सर सैयद अहमद खान का जो योगदान था वो बहुत ही क्या था, सराहनीय था, ठीक है। उन्होंने मुसलमानों में अंग्रेजी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए उन अठारह सौ चौसठ में आप देखोगे एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना की, जिसे आज आप जानते हैं कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी है, ठीक है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को पहले एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज के नाम से जाना जाता था, ठीक है। यह मानविकी यानी कि जो आर्ट्स होता है और जो साइंस यानी विज्ञान के क्षेत्र में अंग्रेजी भाषा के माध्यम से शिक्षा प्रदान यहाँ पर की जाती है या कराई गई, ठीक है। यानी कि आर्ट साइड की education and science side education, ठीक है, in the English medium education, ठीक है। The medium the medium of the education, ठीक है, वाज the English, ठीक है। उन्होंने अंग्रेजी पुस्तकों के अनुवाद के लिए एक साइंटिफिक सोसाइटी की भी स्थापना की थी और इस प्रकार आप देखोगे उन्होंने मुसलमानों में अंग्रेजी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए अनेक प्रयास किए थे। तो ये था सर सैयद अहमद खान का योगदान, ठीक है। इसके बाद में हम क्वेश्चन नंबर तेईस हमारा पूरा हो गया। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर चौबीस, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, श्वेत क्रांति से आप क्या समझते हैं? देखिए, श्वेत क्रांति का संबंध किससे? श्वेत क्रांति का संबंध है दूध उत्पादन से। दुग्ध के उत्पादन से संबंधित है हमारी श्वेत क्रांति, क्योंकि भारत में दूध का उत्पादन कम भी था, जिसकी वजह से बहुत सारे ऐसे क्षेत्र थे जहां पर दूध की पूर्ति नहीं हो पाती थी, दूध की सप्लाई नहीं हो पाती थी, ठीक है। और इसीलिए भारत में दूध के उत्पादन में वृद्धि करने के लिए और भारत में दूध के प्रोडक्शन को आत्मनिर्भर बनाने के लिए भारत को दूध के क्षेत्र में ये क्रांति की गई, श्वेत क्रांति, ठीक है। और श्वेत क्रांति का जो जनक माना जाता है वो आ, माना जाता है आपके वर्गीस कुरियन जी को, ठीक है। Verghese Kurien was the was the founder of the green revolution, है ना।
So the Verghese Kurien known as a milk man of India, ठीक है, इसीलिए उनको भारत का मिल्क मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे ये दूध उत्पादन में असाधारण वृद्धि के लिए इस क्रांति को शुरू किया गया था, ताकि आप भारत के विभिन्न क्षेत्रों में दूध में होने वाली कमी को पूरा किया जा सके। इसके अंतर्गत राष्ट्रीय दूध ग्रिड ग्रिड का गठन किया गया। क्षेत्रीय तथा मौसमी असंतुलन का निराकरण इसमें शामिल है। इसमें और क्या क्या शामिल किया गया? इसमें मौसमी असंतुलन, जिसकी वजह से दूध का उत्पादन कम होता रहता था, बढ़ता रहता था, तो ये सारी चीजें थी, ठीक है। इसके साथ ही आप देखोगे कि इसमें क्या था, राष्ट्रीय दूध ग्रिड का भी गठन किया गया, क्षेत्रीय और मौसमी असंतुलन के निराकरण को भी इसमें शामिल किया गया, ठीक है, और तकनीकी आदानों का भी इसमें प्रयोग किया गया। अब इसमें देखिए क्या क्या किया गया श्वेत क्रांति में। इसमें स्वदेशी गायों को यूरोपीय नस्ल के ज्यादा दूध देने वाली गायों के साथ में प्रजनन कराया गया, यानी स्वदेशी गायों का प्रजनन यूरोपीय नस्ल, जो ज्यादा गायें दूध देती हैं, यूरोपीय नस्ल की गायें, उनके साथ में क्या किया गया, ऐसी गायों के साथ में स्वदेशी गायों का प्रजनन कराया गया। दूसरा, लंबी अवधि तक रखने के लिए दूध की पॉश्चरीकरण कराया गया कि ताकि दूध लंबे समय तक अगर रखा भी रहे तो वो खराब ना हो जाए, इसकी भी व्यवस्था कराई गई। तीसरा आप देखोगे ग्रामीण क्षेत्रों के सदस्यों से गुणात्मक दूध का संग्रहण कराया गया। देखिए जो दूधिया हैं, जो दूध देने वाले हैं, जो मिल्कमैन हैं, जो अनेक अनेक ग्रामीण क्षेत्रों में रहते हैं, उनको क्या किया गया, उनसे दूध को क्या किया गया, इकट्ठा किया गया। तो ग्रामीण क्षेत्रों के सदस्यों से गुणात्मक दूध का संग्रहण किया गया और प्रशीतित परिवहन प्रणाली से दूध को सड़क और रेल मार्गों के द्वारा दूर महानगरीय केंद्रों तक भेजने में भी मदद करता है। इसमें क्या होता है, देखिए दूध लिया, दूधिया लोगों से, वहां से क्या किया, फिर कंपनी के पास पहुंच गया, कंपनी ने उसको क्या किया, अपनी मशीनों के अंदर उसको यूज करने के बाद में, और अनेक अनेक प्रोसीजर होते हैं जिससे कि उससे दूध को पास होना पड़ता है, फिर उसकी चेकिंग होती है उसकी क्वालिटी की, then उसके बाद में उसको पैक किया जाता है और पैक करने के बाद में आप सब लोग और हम सब लोग जो है उस दूध का इस्तेमाल करते हैं। तो ये श्वेत क्रांति का रिलेशन है दूध के क्षेत्र में प्रगति से, ठीक है। नेक्स्ट आगे क्वेश्चन हम देखते हैं अपना question number twenty five. Question number twenty five है, भारतीय कृषि की उन्नति के लिए सरकार के द्वारा क्या क्या कदम उठाए गए। देखिए भारत एक कृषि प्रधान देश है। भारत में बहुत बड़ी एक ऐसी जनसंख्या है जो अपना जो पालन पोषण करती है, जो अपना घर का जो जीवन निर्वाह होता है उनका, वो कृषि पर आधारित है। भारत में आज भी आप देखोगे कि भारत की कुल जनसंख्या का अधिकांश जो आप प्रतिशत देखोगे वो आज भी कृषि संबंधी कार्यों में लगा हुआ है। इसीलिए आप देखोगे कि हमारी जो जी डी पी है उसमें भी कृषि क्षेत्र का बहुत बड़ा योगदान है। लेकिन विडंबना ये है कि जो हमारा कृषि क्षेत्र है वो लंबे समय तक पिछड़ेपन का शिकार रहा और भारत और पाकिस्तान के विभाजन के कारण भी हमारे कृषि क्षेत्र को बहुत ज्यादा नुकसान हुआ था, क्योंकि कुछ कृषि का जो हिस्सा था, जो उत्पादन वाली अच्छी भूमि थी, वो बंटवारे में पाकिस्तान के पास चली गई। खासतौर से आप देखोगे जो जूट वाली भूमि थी या जो गेहूं जिस पर गेहूं का उत्पादन होता था, ऐसी भूमि बंटवारे में चली गई थी। लेकिन उसके बाद में आप देखोगे कृषि की उन्नति के लिए हमारी सरकारों ने समय समय पर कुछ कदम उठाए।
खासतौर आप देखोगे कि जैसे दूध के उत्पादन के लिए मैंने आपको बताया श्वेत क्रांति की शुरुआत हुई, ऐसे ही कृषि क्षेत्र में उन्नति के लिए हमारी सरकार ने श्वेत क्रांति के अलावा एक भी क्रांति एक क्रांति और शुरू की थी जिसको हम हरित क्रांति के नाम से भी जानते हैं। तो हरित क्रांति के माध्यम से भी और समय समय पर अन्य सरकारों ने भी भारतीय कृषि में उन्नति के लिए अनेक कदम उठाए थे। वो क्या क्या कदम उठाए वो हम देखते हैं। पहले देखिए, जमींदारी प्रथा को समाप्त किया। जो जमींदार होते हैं वो छोटे छोटे किसानों का क्या करते थे, शोषण करते थे। तो जमींदारी प्रथा को समाप्त किया, भू जोतों की सीमा बंद की, ठीक है। जो भू भू जो जोत होते थे, यानी कि जो जमीन के जो खेत होते थे, खेत मान लो आप, खेतों की क्या की एक बाउंड्री सी बनाई, ठीक है। आ, पता चला जिससे कि ये भाई यहाँ से यहाँ तक इसका खेत है प्रॉपर और यहाँ से यहाँ तक इसका खेत है। इसके अलावा जोतों की चकबंदी की गई, चकबंदी यानी एक पूरी प्रॉपरली बाउंड्री सी उनकी तैयार की गई। इसके अलावा आप देखिए बहुउद्देशीय समितियां बनाई गई और सहकारी बैंकों की स्थापना की गई ताकि इन सहकारी बैंकों के माध्यम से किसानों को सस्ती दर पर लोन भी उपलब्ध कराया जा सके और किसान जो है वो साहूकारों से लोन लेकर वो कर्ज के जाल में ना फंस जाएं। इसके अलावा देखेंगे कृषि उत्पादों के न्यूनतम समर्थन मूल्यों का भी निर्धारण किया गया, यानी किसान जो था ना वो अपनी फसल को कहाँ बेचे और किस रेट पर बेचे। तो सरकार ने क्या किया, इसके लिए किसानों की हेल्प के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्यों को निर्धारित कर दिया, यानी कि किसानों की फसलों को सरकार ही खरीद लेती है, ठीक है। और अगर उससे ज्यादा जितना रेट सरकार ने फिक्स किया है इससे ज्यादा अगर कोई उसका उसको खरीद सकता है इतने पैसे में, तो किसान की अपनी इच्छा है कि वो उसको भी बेच सकता है, उस व्यापारी को भी। फसलों, जैसे इंसानों का आपने देखा इंसानों का बीमा होता है, ऐसी सरकारों के द्वारा फसलों का भी बीमा कराने की नीतियों को लागू किया गया। इसके अलावा कृषि के लिए विस्तार कार्यक्रम भी शुरू किया गया। कृषि को बढ़ावा देने के लिए अनेक प्रकार के कार्यक्रम सरकार के द्वारा समय समय पर शुरू किए गए ताकि कृषि क्षेत्र की क्या हो सके, कृषि क्षेत्र की उन्नति हो सके। तो ये वाला क्वेश्चन भी हमने किया अपना क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर छब्बीस पर। देखिए क्वेश्चन नंबर छब्बीस में संविधान के किस अनुच्छेद में समानता के अधिकार पर बल दिया गया है। जैसा कि आपको पता है कि हमारे संविधान में बहुत सारे अधिकार नागरिकों को दिए गए, छह मौलिक अधिकार हमको दिए गए। अब इन छह मौलिक अधिकारों में जो सबसे पहला मौलिक अधिकार है वो है हमारा समानता का मौलिक अधिकार। और जो समानता का मौलिक अधिकार है हमारा, उसी के बारे में हमसे क्वेश्चन किया गया है कि संविधान के किस अनुच्छेद में समानता के अधिकार के में बताया गया। तो देखिए मैं आपको बताता हूँ समानता के अधिकार के बारे में। पहले समानता का जो अधिकार है हमारा वो है हमारा अनुच्छेद, संविधान का जो हमारा अनुच्छेद नंबर चौदह है, ठीक है। चौदह से ये स्टार्ट होता है और कहां तक जाता है, ये अट्ठारह तक जाता है। तो अनुच्छेद चौदह से लेकर और अनुच्छेद अट्ठारह तक जो हमारा मौलिक अधिकार है वो हमारा समानता का मौलिक अधिकार है, ठीक है। और जो हमारा समानता का मौलिक अधिकार है उसमें हम पढ़ेंगे, देखिए संविधान के अनुच्छेद चौदह में क्या कहा गया है। चौदह में कहा गया है कि देखिए जो सारे लोग हैं हमारे भारत के अंदर जो भी लोग हैं, कानून के समक्ष वो समान होंगे। चौदह क्या कहता है कि कानून के समक्ष सब समान होंगे।
कानून के समक्ष सामने, कानून के समक्ष क्या होगी, समानता होगी, ये आप थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। तो कानून के समक्ष समानता की बात की जा रही है। संविधान के अनुच्छेद चौदह में कहा गया है कि कानून किसी के भी साथ में जाति, धर्म, भाषा के आधार पर कोई भेदभाव नहीं करेगा, तो कानून के समक्ष समानता की बात हुई है। इसके अलावा आप देखिए धर्म, मूल, वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान और इनमें से किसी भी तरीके का जो भेदभाव है, इनके आधार पर किसी भी तरीके का भेदभाव किसी भी नागरिक के साथ में नहीं किया जाएगा। इस संवैधानिक प्रावधानों ने, ये जो कॉन्स्टिट्यूशनली जो हमको क्या दिए गए जो प्रोविजंस हैं, जो प्रावधान हैं, उन्होंने देश के सामाजिक, राजनीतिक तथा आर्थिक विकास में समान समाज के पिछड़े वर्गों को, ऐसे वर्ग जिनको पहले कोई अधिकार था ही नहीं, वर्ग ऐसे लोग जो अधिकार विहीन वर्ग थे, उनको भी, उनकी भागीदारी को भी क्या किया, सुनिश्चित किया है। तो इसीलिए आप देखेंगे कि संविधान के अनुच्छेद नंबर चौदह में कानून के समक्ष समानता की तो बात हुई है, साथ साथ में ये भी कहा गया है कि धर्म, जाति और लिंग, जन्म स्थान के आधार पर भी कोई किसी प्रकार का भेदभाव नहीं होगा और जो समाज के पिछड़े हुए वर्ग के लोग हैं वो सब भी समाज की मुख्य धारा से जुड़ पाएंगे, वो सब भी समाज के साथ में कंधे से कंधा मिलाकर चल पाएंगे। क्वेश्चन नंबर अब हम अपना नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा next twenty seven. Question number twenty seven में आप देखेंगे स्वामी विवेकानंद जी। देखिए बहुत सारे महान ऐसे ना आ, हमारे यहाँ पर लोगों ने जन्म लिया है, अनेक ऐसी महान हस्तियां थी, ऐसी महान विभूतियां थी जिन्होंने इस भारत की भूमि को जन्म लेकर गौरवान्वित हम लोग उनके आज होने पर करते हैं कि भाई ऐसे ऐसे लोग भी हमारे इंडिया में थे, जैसे कि महात्मा गांधी सहित। इसके अलावा आप देखो सर सैयद अहमद खां के बारे में मैंने आपको बताया, राजा राममोहन राय थे, इसके अलावा आपके ईश्वर चंद्र विद्यासागर थे, और इसी में एक नाम आपका जुड़ जाता है स्वामी विवेकानंद का, ठीक है, ज्योतिबा फूले, ये सब ऐसे ही लोग थे, ठीक है। तो स्वामी विवेकानंद के दर्शन की मुख्य विशेषता क्या थी, ये इस क्वेश्चन में किया गया है। तो देखिए स्वामी विवेकानंद ने बहुत सारी वैसे तो बातें बताई हैं, लेकिन उनके मुख्य जो उनका दर्शन था, उनके दर्शन की जो मुख्य बातें हैं वो निम्नलिखित हैं। देखिए सबसे पहले तो उन्होंने जाति प्रथा का विरोध किया। उन्होंने कहा कि देखिए जातियां कोई ईश्वर ने तो बनाई नहीं है, जातियां जातियां तो मनुष्य ने बनाई हैं। अब ये किसने कहा कि कौन सी जाति ऊंची है कौन सी नीची है? लोगों ने अपने आप ही एक ऐसा सिस्टम क्रिएट किया है इस धरती पर कि जिसमें उन्होंने क्या किया, अपनी स्थिति को ऊंचा बनाए रखने के लिए कुछ जातियों को कह दिया कि ये तो ऊंची जाति है, कुछ जातियों को कह दिया है निम्न जातियां हैं। तो उन्होंने जाति प्रथा का विरोध किया। साथ साथ में उन्होंने जो धार्मिक कर्मकांड होते हैं और जो अंधविश्वास की जो बातें होती है, उन्होंने इसकी भी मतलब निंदा की और इन्होंने आध्यात्मिक धरोहर पर, ठीक है, उन्होंने भारतीय आध्यात्मिक धरोहर पर गर्व अपना जताया। उन्होंने कहा कि देखिए हमें गर्व महसूस होना चाहिए कि हम एक ऐसी भूमि में रहते हैं कि जहां पर अध्यात्म बहुत एक समय में बहुत ऊंचाई पर था, बहुत शिखर पर था, लेकिन धीरे धीरे अब वहां पर क्या आ गया, धार्मिक कर्मकांड आ गए, अंधविश्वास आ गए, और जिसका उन्होंने विरोध किया। इसके साथ साथ उन्होंने जो जनसाधारण था, जो जनरल लोग थे समाज के, जो ऐसे लोग थे जो सामान्य वर्ग से जिनका संबंध था, उनके उत्थान के लिए स्कूल, अस्पताल, अनाथ आश्रम बनवाए। उन्होंने भारतीयों को विकास के लिए, ठीक है, संसार से जुड़ने के लिए कहा। उन्होंने कहा कि देखिए आप मूर्ति पूजा कीजिए, आप ईश्वर की वंदना कीजिए, आप ईश्वर की आ, पूजा कीजिए, कुछ भी आप ईश्वर के लिए कर रहे हैं, लेकिन फायदा तभी है जब इस संसार के अंदर जो लोग रहते हैं, जो मनुष्य हैं, जब आप उनकी सेवा करेंगे तो ईश्वर भी उस सेवा से ही क्या होगा, प्रसन्न होगा। तो उन्होंने कहा कि भाई ऐसा नहीं हो सकता कि आप संसार से कट जाएं, संसार में तो आपको रहना है, संसार के लोगों के कल्याण के लिए आपको करना है, जब भी ईश्वर भी आपसे प्रसन्न होगा और यही आपकी सच्ची क्या होगी, यही आपकी सच्ची जो है वो भक्ति होगी। ये उन्होंने ऐसा कहा था, ठीक है। तो यहाँ पर उन्होंने स्वामी विवेकानंद जी ने ये बातें बताई थी, ठीक है। अब हमारा क्वेश्चन नंबर है अट्ठाईस। अट्ठाईस क्वेश्चन क्या कहता है, देखिए समाज सुधार के क्षेत्र में ज्योतिबा फूले और उनकी पत्नी जो थी, क्या नाम था उनका, सावित्रीबाई फूले, उनका क्या योगदान था। आपको पता है कि इंडिया की फर्स्ट वुमन टीचर थी वो, फर्स्ट वुमन टीचर इंडिया में कोई थी तो वो थी सावित्रीबाई फूले, है ना। और वाइफ किसकी थी, वाइफ थी एक समाज सुधारक थे ज्योतिबा फूले। ज्योतिबा फूले ने बहुत मतलब जाति प्रथा पर बहुत गहरा कटाक्ष किया, उन्होंने प्रहार किया जाति व्यवस्था के ऊपर, और इन्होंने एक किताब भी लिखी थी, बहुत फेमस है इनकी किताब, जिसका नाम था गुलामगिरी। गुलामगिरी इनकी किताब का टाइटल था। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ज्योतिबा फूले और उनकी पत्नी ने नागरिकों और दलितों को, खासतौर से जो नीची जाति से जिनका रिलेशन या ताल्लुक है, दलितों की समस्याओं पर अपना ध्यान केंद्रित किया। उन्होंने क्या किया कि अठारह सौ अड़तालीस की बात है, पूना के अंदर लड़कियों को शिक्षा देने के उद्देश्य से एक स्कूल खोला था अठारह सौ अड़तालीस में। कहां पर? पूना, जिसको आज हम पुणे कहते हैं। कहां पर है? महाराष्ट्र के अंदर है। इसके अतिरिक्त ज्योतिबा फूले ने सत्य शोधक समाज का भी गठन किया। उन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन भी अपना बनाया जिसका नाम था सत्य शोधक समाज, इसकी स्थापना की और उन्होंने निम्न जातियों को शोषण से बचाने के लिए और अत्याचार से बचाने के लिए भी अपना योगदान दिया था। तो ये देख रहे हैं कि समाज सुधार के क्षेत्र में ज्योतिबा फूले और उनकी जो वाइफ थी सावित्रीबाई फूले, उनका बहुत बड़ा योगदान था। Question number twenty nine, question number twenty nine आपके सामने है। उन्नीसवीं शताब्दी के भारत की सामाजिक स्थिति पर प्रकाश डालना है। देखिए चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको जो और लेटेस्ट जो वीडियोस हैं, जो अपडेट हैं, जो इन्फॉर्मेशन आपके लिए है वो सब टाइम टू टाइम आपके पास तक पहुंच जाए। और वीडियो अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर कर दे, वीडियो को लाइक करना ना भूले। क्वेश्चन नंबर उनतीस देखते हैं हम, उन्नीसवीं शताब्दी के भारत की सामाजिक स्थिति पर प्रकाश डालिए। तो देखिए उन्नीसवीं शताब्दी की जब बात होगी तो बात हो रही है भैया अट्ठारह सौ से लेकर और उन्नीस सौ तक की, ठीक है। तो अट्ठारह सौ से उन्नीस सौ तक के जो समय को क्या कहा गया, अट्ठा उन्नीसवीं शताब्दी कहा गया। तो उन्नीसवीं शताब्दी का जो भारत था उसमें क्या हुआ कि अनेक प्रकार की समस्याओं ठीक है, अनेक प्रकार की समस्याओं से घिरा हुआ था भारत। ठीक है, भारतीय समाज अनेक प्रकार के रूढ़िवादी विचारों से जकड़ा हुआ था। वही पुरानी सोच, वही पुराने विचार, वही पुरानी परंपराएं, वही तो पुराने तौर तरीके, ये सब था। देखिए समाज में ऐसी ऐसी प्रथाएं उस समय थी जो बहुत ज्यादा क्या थी, मानवीय विचारों के विरुद्ध, जो इंसानियत के ही खिलाफ लगती थी। कई बार तो ऐसा लगता था। शिक्षा की कमी थी, महिलाओं की स्थिति बहुत ज्यादा खराब थी। और उन्नीसवीं शताब्दी के भारत में आप देखेंगे कि सामाजिक स्थिति में बहुत ज्यादा क्या आ गई थी, लोगों की सामाजिक स्थिति बहुत ज़्यादा डाउन हो गई थी, बहुत ज़्यादा पिछड़ेपन में वो आ गई थी। तो आप देख रहे हैं कि उन्नीसवीं शताब्दी का काल जो था वो बहुत ज़्यादा एक पिछड़ा हुआ काल था। सामाजिक स्थिति लोगों की बिल्कुल भी ठीक नहीं थी, क्योंकि वही रूढ़िवादी और वही सब कुछ था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी अपना भारत। तो अब हम अपने क्वेश्चन नंबर थर्टी को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी है हमारा, भारत में उन्नीसवीं शताब्दी के धर्म सुधार आंदोलनों के संबंध में चार बातें बतानी है। ठीक है, तो यहाँ पर लिखा है इसका उत्तर, उन्नीसवीं शताब्दी के धर्म सुधार आंदोलनों के संबंध में चार बातें निम्नलिखित हैं। देखिए उन्नीसवीं शताब्दी के अंदर पहला पॉइंट है, उन्नीसवीं शताब्दी के सुधारकों में अधिकतर को भारतीय परंपराओं, दर्शनों एवं धार्मिक ग्रंथों की गहरी जानकारी थी। जो उस समय के उन्नीसवीं शताब्दी के जो भी धर्म सुधारक हुआ करते थे उनको धार्मिक ग्रंथों की गहरी जानकारी थी। उनके विचार अधिकतर मामलों में लोकतंत्र एवं समानता के पश्चिमी विचारों एवं सिद्धांतों से प्रभावित थे। जो भी उस समय के सुधारक हुआ करते थे, जो पश्चिमी सिद्धांत हुआ करते थे, जैसे कि लोकतंत्र के और समानता जैसे सिद्धांत, उन्हीं पर कहीं ना कहीं भारतीय जो समाज सुधारक थे इन्हीं से प्रभावित भी थे और वो चाहते थे कि भारत में समानता हो। इसके अलावा सुधारकों की धर्म पर आलोचना परंपरा और आधुनिकता दोनों पर आधारित थी। देखिए आप ये ध्यान रखना कि जो भी उस समय के धर्म सुधार आंदोलक आंदोलन करने वाले लोग थे या जो भी धर्म सुधारक थे, उनका क्या मानना था कि देखिए दोनों के बीच में बैलेंस होना चाहिए, परंपरा भी होनी चाहिए और आधुनिकता भी होना चाहिए, दोनों का क्या होना चाहिए, बैलेंस होना चाहिए। दोनों के बीच में ये नहीं होना चाहिए कि हमें केवल परंपरा परंपरा को ही मानना है या केवल आधुनिकता की तरफ ही जाना है, दोनों के बीच में संतुलन की वो बात करते थे। बहुत सी ऐसी सामाजिक बुराइयां भारत में थी जो धर्म के नाम पर समाज में फैली हुई थी, व्याप्त थी, यद्यपि इन्हीं प्रयासों द्वारा समाप्त किया जा सकता, ठीक है, इन्हें प्रयासों के द्वारा क्या किया जा सकता था, इनको समाप्त किया जा सकता था। यदि धर्म, ठीक है, इन्हें आ, क्या देना, आश्रय देना बंद कर दे, अर्थात वह उसी वक्त संभव था जब स्वयं धर्म में सुधार किया जाए। देखिए धर्म तो अपने अंदर सुधार करेगा नहीं अपने आप, ठीक है, क्योंकि धर्म को मानने वाले लोग कौन है, वो लोग ही हैं हमारे और आपके जैसे, ठीक है। तो इसीलिए जो भी व्यवस्था होगी, जो भी सुधार होगा, वो केवल लोगों के द्वारा, मनुष्यों के द्वारा ही किया जाएगा, ये भी आप ध्यान रखना। उन्होंने परंपराओं, विशेषकर आप देखोगे कि धार्मिक पुस्तकों का हवाला देते हुए यह पक्ष रखा कि उन्नीसवीं शताब्दी के दौरान धार्मिक जीवन में प्रचलित मान्यताएं वास्तविक धर्म का भाग नहीं है। उन्होंने ये कहा कि देखिए धार्मिक जीवन में जो भी प्रचलित मान्यताएं हैं वो धर्म का भाग नहीं थी, क्योंकि बहुत सारी चीजें ऐसी हैं धर्म में जो इंसानों ने खुद अपने आप उसमें क्या कर दी, ऐड कर दी, अपने आप जोड़ दी, वो धर्म का हिस्सा नहीं है, ठीक है। वो क्या है कि धार्मिक आडंबर या फिर उसको हम अंधविश्वास कह सकते हैं, वो चीजें जो है लोगों ने अपने आप इसके अंदर जोड़ी हैं। तो उन्नीसवीं शताब्दी में धर्म सुधार आंदोलनों की चार प्रमुख बातें ये हो गई आपकी। इसी के साथ में हम अपना ये लेक्चर जो है उसको कंप्लीट कर रहे हैं, ठीक है। इसको बिना स्किप किए आप लोग देखना ध्यान से, सारे क्वेश्चन जो आपको कराए गए हैं परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सेलेक्टेड क्वेश्चन है ये। इसको पढ़ के जाने के बाद में पेपर में आपको बहुत सारे जो कॉन्सेप्ट हैं वो क्लियर भी होंगे और आप पेपर में, और आपसे एक रिक्वेस्ट और है मेरी कि पेपर को छोड़ के आप बिल्कुल भी मत आइए, क्योंकि क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए और पढ़ने के बाद में अगर आप एक्यूरेट आंसर देने की पहले तो कोशिश कीजिए, और बाय the way अगर एक्यूरेट नहीं दे पा रहे तो रिलेटेड आंसर देने की कोशिश कीजिए, लेकिन प्लीज क्वेश्चन में क्वेश्चन पेपर को पूरा सॉल्व कर कर आइए, ठीक है। पेपर में पेपर को बिल्कुल भी आपको छोड़कर नहीं आना है। और इसी के साथ में ये जो हमारी वीडियो है इसको आप देखिए ताकि इससे आप लाभ ले सकें, इससे आपको फायदा मिल सके। आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर रहे हैं, अपने दोस्तों के साथ में वीडियो को शेयर कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। मिलते हैं आपको इसी चैनल पर Pi Study Circle. Keep study in Pi Study. Thank you.